नमस्कार दोस्तों, railway ki pathshala में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों फाइनली आप सभी का इंतजार खत्म हो चुका है। यहां पर आरआरसी ग्रुप सी भर्ती 2019, पहले ग्रुप डी नाम से जाना जाता था, अब इसे ग्रुप सी कर दिया गया तो मैं ग्रुप सी बोलूंगा। उसका दोस्तों फाइनली ऑफिशियल तरीके से Joining letter यहां पर आ चुका है, छात्रों को मिल भी चुका है। वेस्टर्न रेलवे ने सबसे पहले Joining letter यहां पर दे दिया है और मेरे पास वो Joining letter है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा उसको भरना सिखाऊंगा ताकि आप कोई भी गलती ना करें और किस प्रकार से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर तैयार करने हैं पूरा एंड तक जरूर देखना। हमारे एक साथी ने मेरे पास से Joining letter भेजा है ताकि मैं आप सबकी हेल्प कर पाऊं कि आप अटेस्टेशन फॉर्म वगैरह और बाकी जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो प्रॉपर तरीके से बना पाएं, क्योंकि टाइम कम है, एक वीक का लगभग टाइम दिया गया है। तो इस एक वीक में आप जो है अपने जो फॉर्म्स वगैरह यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं यहाँ पर बना पाए। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, रेलवे भर्ती के लेटेस्ट एंड ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए railway ki pathshala को अभी ज्वाइन कीजिए। अब मैं ले चलता हूं आपको मोबाइल की स्क्रीन पे और दिखाता हूं आपको पूरा Joining letter. दोस्तों ये है Joining letter जो यहाँ पर प्राप्त हुआ है। यहाँ पर डेट आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर डेट है। और दोस्तों यहाँ पर वेस्टर्न रेलवे की तरफ से यहाँ पर ऑफिशियल तरीके से ये आपका अपॉइंटमेंट लेटर है। और यहाँ पर देखेंगे इस प्रकार से है, ये ट्रैक मेंटेनर की पोस्ट के लिए मिला है। और यहाँ पर देखिए डियर कैंडिडेट, यहाँ पर सब्जेक्ट में लिखा गया है एम्प्लॉयमेंट टू रेलवे सर्विस, यानी कि आपको रेलवे सर्विस में एम्प्लॉयमेंट के लिए यहाँ पर है। और ग्रुप डी अहमदाबाद डिवीजन को मिला गया है वेस्टर्न रेलवे से। और यहाँ पर ये रेफरेंस नंबर है और ये जो रेलवे के हेडक्वार्टर होते हैं उनका रेफरेंस नंबर होता है। यहाँ पर दोस्तों बोल रखा है आपको बधाई हो, हमें जान हमें ये बताते हो आपको बहुत खुशी हो रही है कि आपका जो है ग्रुप डी दो हज़ार अट्ठा, ग्रुप डी जो भर्ती है उसमें ट्रैक मेंटेनर फोर के पद पर आपका चयन हुआ है लेवल वन पे। और ये जो है आरआरसी मुंबई जो है उसमें आपको आपने फॉर्म भरा था आरआरसी मुंबई से और ये आपका नोटिफिकेशन क्रमांक है वेस्टर्न रेलवे से। और यहाँ पर दोस्तों बता रखा है as you know it is a front runner in the Indian railway and we are sure that you will make it more proud of और ओवर वर्थनिटी वर्थनेस। यहाँ पर बोल रखा है कि भाई ट्रैक मेंटेनर की जो पोस्ट होती है आपको पता है कि रेलवे के अंदर फ्रंट रनर होती है, मतलब बहुत जिम्मेदारी पूर्वक होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और हमें ये पूरा विश्वास है और हमें हमें पूरा विश्वास है कि आप जो है इसको और प्राउड फील करवाओगे। यहाँ पर दोस्तों बता रखा है कि आपको इस मेल आईडी पर बताना है कि आप जो है अपॉइंटमेंट लेने को तैयार हैं या नहीं, मतलब ज्वाइन करना चाहते हैं या नहीं, या फिर ये जो मोबाइल नंबर दिए गए हैं ये इनमें आपको दोस्तों सात दिन का टाइम दिया गया है। और दोस्तों इस सात दिन के अंदर आपको बताना है। और यहाँ पर आपको बता बोल रखा है from the receipt of the communication and report to the office on और बिफोर सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल। यहाँ पर दोस्तों बोल रखा है कि आपको सात दिन के अंदर तो ये बताना है और आपकी जो रिपोर्टिंग है वो दोस्तों सत्रह चार दो हज़ार तेईस, सत्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को है। और मैंने आपको दिखाया भी था कि कल परसों एक वीडियो में कि वहाँ पर अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग लोगों को यहाँ पर बुला रहे हैं।
और यहाँ पर अगर यहाँ पर नहीं जाते हो तो यहाँ पर ऑफर आपका जो ऑफर है यानी कि ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट यहाँ पर दोस्तों कैंसिल किया जा सकता है। आगे दोस्तों बोल रखा है we wish you long career in railway, हम आपके रेलवे में लंबे करियर के लिए दुआ करते हैं। और यहाँ पर देखिए आपकी जर्नी सुखद हो और आप अच्छा ग्रोथ करें, डेवलपमेंट करें। और यहाँ पर देखिए बोल रखा है कि जो भी टर्म्स कंडीशन है वो आपको नीचे बता रखी है अनेक्सर वन वन के अंदर। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको टर्म्स कंडीशन के बारे में एक बार बता देता हूँ और फिर जो डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेशन फॉर्म वगैरह आए हैं उनको कैसे फिलअप करना है मैं आपको बताऊंगा। वीडियो लंबा होगा लेकिन आप पूरा देखिएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे दोस्तों बोल रखा है कि जो कैंडिडेट है उसको दोस्तों यहाँ पर ओथ लेनी पड़ेगी, मतलब शपथ लेनी पड़ेगी कि मैं अपने पद, जिस पद पे आपका सिलेक्शन हो रहा है उसको निष्ठापूर्वक ईमानदारी से काम करूंगा। और यहाँ पर देखिए कैंडिडेट को किसी भी स्टेशन पर पोस्ट किया जा सकता है और इसको आपको एक्सेप्ट करना होगा, आप कोई चेंज नहीं कर सकते। आगे बोल रखा है the appointment of the candidate is subject to declaration that he is not serving elsewhere at the time of his joining. यहाँ पर दोस्तों ये बोल रखा है कि कैंडिडेट को ये भी बता डिक्लेयर करना होगा कि वो किसी जगह जॉब नहीं कर रहा है और जब वो रेलवे को ज्वाइन कर रहा है, और that if he is already employed, अगर वो पहले से कहीं जॉब कर रहा है, his employer has permitted him to take up another employment has relieved him from the present job. और उसे दोस्तों उसके जो एम्प्लॉयर है उसने परमिट दिया है और वहां से रिलीव कर दिया है, मतलब एक प्रकार से वहां से आप रिजाइन मार के आना पड़ेगा, मतलब आपको बिना रिजाइन मारे जॉब ये जॉब है इसको ज्वाइन ना करना है, ठीक है। अगली बात जो है वो है कि the continuance of the candidate in the railway service shall be subject to your character and आपके है antecedents being found satisfy by the policy district authorities. यहाँ पर देखिए क्या होगा कि आप जब रेलवे में ज्वाइन करेंगे तो आपका जो चरित्र प्रमाण पत्र है वो तो आप देंगे, लेकिन उसका दोस्तों वेरिफिकेशन किया जाएगा, आपके जो पुलिस वेरिफिकेशन और एक आपका डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, दो जगह आपका वेरिफिकेशन होता है। एक तो आपका पुलिस वेरिफिकेशन होता है और एक आपका डीएम जो होता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, वहां से दोस्तों आपका जो है चरित्र का एक प्रकार से सत्यापन होता है। तो ये चीज़ आपको बताई गई है। यहाँ पर दोस्तों बोल रखा है in case at any stage it is found that any certificate, document, testimony etcetera furnished by the candidate and having a bearing on the eligibility is not order. यहाँ पे दोस्तों बोल रहा है कि अगर कैंडिडेट को किसी भी सर्टिफिकेट, Document, टेस्टिमोनियल में अगर ऐसा पाया जाता है कि वो उसने किसी प्रकार से गलत तरीके से कुछ किया है, तो दोस्तों यहाँ पर बोल रखा है कि इनका कैंडिडेचर यहाँ पर कैंसिल किया जा सकता है विदाउट एनी प्री प्रीजुडिसाइज। और यहाँ पर आपको बता रहा है कि कोई भी आपको नहीं बताया जाएगा और आपको जॉब से बाहर निकाला जा सकता है। यहाँ पर आगे बोला गया है the candidate belonging to S C, S T, O B C, E W S category may please note that the appointment is provisional और subject to the caste tribe E W S certificate. यानी दोस्तों आपको ज्वाइनिंग के टाइम पे भी आपको सर्टिफिकेट यहाँ पर प्रोड्यूस करना होगा, ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है।
आगे दोस्तों बोल रखा है कि in the terms of railway board ये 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 आपको दोस्तों एक एक दो हज़ार चार के बाद आपकी ज्वाइनिंग हो रही है, तो दोस्तों आपको एनपीएस में लिया जाएगा, यानी कि न्यू पेंशन स्कीम में आपको भर्ती किया जाएगा, यानी कि ओल्ड पेंशन स्कीम आपको नहीं मिली, उसके बारे में बता रखा है। यहाँ पे आपको बता रखा है कि the candidate shall have to submit, एक कैंडिडेट जो है उसको यहाँ पर एक डिक्लेरेशन देना होगा कि उसकी जो वाइफ है केवल एक ही है, मतलब एक से ज़्यादा वाइफ उसके नहीं है, और अगर ऐसा नहीं करता है तो उसको रेलवे सर्विस से बाहर निकाला जा सकता है। आगे दोस्तों बोल रखा है the candidate has to undergo initial और रिफ्रेशर ट्रेनिंग। यहाँ पर दोस्तों कैंडिडेट जो है उसको पहले इनिशियल ट्रेनिंग करा जाएगी और उस ट्रेनिंग के पास होने के बाद दोस्तों उन्हें यहाँ पर अपॉइंटमेंट दिया जाएगा। आगे दोस्तों बोल रखा है the candidate would have to require to submit the indemnity bond on stamp paper of hundred on, on your own home district accepting the condition of lay down to the attested executive magistrate. यहाँ पर दोस्तों अ, कुछ टर्म्स कंडीशन है, मैं आपको बताऊंगा नीचे की तरफ, उसको दोस्तों आपको प्रिंट करवाना है एक के ऊपर सौ रुपए के स्टाम्प पेपर पर, तो वो चीज़ है। और ये आपका, अ, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट है, मतलब जो नोटरी वाला होता है अटेस्टेड करा के आपको लाना है बॉन्ड्स वाला। आगे दोस्तों बोल रखा है in the interest of the candidate he should communicate his request for extension of the joining time if required. अगर कोई कैंडिडेट, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे कमेंट्स मेरे, मेरे पास आए थे, अगर कोई कैंडिडेट यहाँ पर ज्वाइन नहीं करना चाहता फिलहाल, मतलब कुछ गैप लेना चाहता है, देखिए in the interest of the candidate he should communicate his request, यानी कि उसे बताना होगा अगर वो किसी कारण से अभी एक दो महीने ज्वाइन नहीं करना चाहता। In case no such communication is received, यानी कि अगर कोई कैंडिडेट को आगे से बताना होगा कि भाई अभी मैं इस वजह से ज्वाइन नहीं करना चाहता, अगर यहाँ पर कैंडिडेट नहीं बताता है और रिपोर्ट नहीं करता है तो दोस्तों यहाँ पर यह बता रखा है कि दिया जो टाइम है उसमें अगर वो रिपोर्ट नहीं करता है तो उसका जो कैंडिडेचर है यहाँ पर कैंसिल कर दिया जाएगा। आगे बोला गया है in the all matter not set, not specify provided for hereby in the recruitment rule the candidate will be governed by provision of the Indian railway code and other extant order as amended issued by the time to time. यहाँ पर देखिए आप इंडियन रेलवे को ज्वाइन कर रहे हो तो इंडियन रेलवे में क्या है, बहुत सारे प्रोविजन है, रूल्स रेगुलेशन है, उन टाइम टू टाइम आते रहते हैं, उनको दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, उनकी पालना करनी होगी। और यहाँ पर देखिए रेलवे है, टाइम टू टाइम आपका मेडिकल चेकअप भी करवाता है, तो टाइम टू टाइम आपको दोस्तों उसमें भी यहाँ पर फिट होना होगा, अदरवाइज अगर उस टाइम पे जो है आप फिट नहीं होते तो आपको जॉब से बाहर निकाला जा सकता है। और यहाँ पर देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए उनके बारे में आपको बता रखा है। देखिए while reporting to the office for pre recruitment formalities the candidate should inevitably being following documents, यानी कि ये डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं। यहाँ पर देखिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट है, मेनली वही डॉक्यूमेंट है जो दोस्तों आप डीवी के टाइम पे लेके गए थे, लेकिन कुछ यहाँ पर एक्स्ट्रा देखिए। पहला आपका स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है, तो अदरवाइज आप मैट्रिकुलेशन टेंथ का सर्टिफिकेट आप लेके जा सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बोल रखा है आपका डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट जो आपका मैट्रिकुलेशन का होता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो भी आपके पास अगर हायर है, जैसे twelfth, BTech, diploma, ITI, BSc, BA जो भी आपने कर रखा है वो दोस्तों आप लेके जाइएगा।
कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हो तो, और एस सी एस टी जो भी सर्टिफिकेट है वो दोस्तों आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की फॉर्मेट में ही लेके जाने हैं। दस आपको लेटेस्ट फोटो लेके जानी है। इसके अलावा चरित्र प्रमाण पत्र आपको लेके जाना है और गजिटेड ऑफिसर से बनवाना है। एक तो आपका गजिटेड ऑफिसर, एक आपका जो भी स्कूल में आप पढ़े थे उस स्कूल के जो हेड है वहाँ से आप बनवा सकते हैं। आगे बोल रखा है attestation form enclosed hereby duly filled. आपको दोस्तों अटेस्टेशन फॉर्म यहाँ पर दिया गया है, उसको दोस्तों भर के लाना है। और यहाँ पर ये बोला गया है कि उसको तीन कॉपी में, देखिए इन ट्रिपल एट, यानी कि तीन कॉपी आपको चाहिए होगी, अलोंग विद इंडे इंडेमनिटी बॉन्ड, यानी कि जो बॉन्ड है वो भी आपको साइन अप करके लाना है। अब पहला Document तो ये भेजा गया है और दूसरा Document भेजा गया है वो मैं आपको दिखाऊं जिसमें आपकी अटेस्टेशन फॉर्म वगैरह आपको दिए गए हैं। देखिए ये आपका दूसरा पीडीएफ इनको भेजा गया है और इसको बोलते हैं दोस्तों अटेस्टेशन फॉर्म। सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट Document है वो दोस्तों ये अटेस्टेशन फॉर्म है, क्योंकि इसमें आपका सारा जो भी इतिहास है ना वो आपको रेलवे को बताना पड़ता है। देखिए इसके लिए आपको दोस्तों चाहिए होगी अलग से फोटो। ये पाँच इंटू सात, ये पासपोर्ट साइज फोटो नहीं होती है, ये दोस्तों अलग से फोटो होती है और ये आपको फोटो अलग से बनवानी पड़ेगी। तीन फोटो कम से कम आप बनवाइएगा अलग से, क्योंकि इसमें फाइव इंटू सेवन सेंटीमीटर का आपको चाहिए होगा। यहाँ पर दोस्तों चेतावनी क्लियर आपको बोल रखी है, आपको इस अटेस्टेशन फॉर्म में किसी भी प्रकार का झूठ नहीं बोलना है, कोई भी जानकारी छुपाई नहीं जानी है। अदरवाइज दोस्तों आपको यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब जो आपको दी जा, दे, दे रहे हैं उससे बाहर यहाँ पर निकाला जा सकता है। यानी जो भी इंफॉर्मेशन है आपको झूठा नहीं करना है, जो भी आपकी इंफॉर्मेशन है एकदम सच सच आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको भरना है उपनाम सहित, अगर आपको आप नाम हो तो, अदरवाइज आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे। जैसे मेरा नाम खेमराज सैनी है तो मैं यहाँ पर लिखूंगा खेमराज सैनी। वर्तमान पूरा पता आप यहाँ पे लिख देंगे, आपका जो भी एड्रेस है वो फॉर्म भरा है वो अगर आप चेंज हो गया तो वो भर सकते हैं। वर्तमान पता यानी करंट एड्रेस, घर का पता हो सकता है कि बहुत सारे लोगों का सेम हो तो सेम भर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए गांव थाना, ये दोस्तों उसके अंदर आना चाहिए, ठीक है, अदरवाइज आपको नीचे वो ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर रखा है कि यदि आप मूलतः पाकिस्तान के निवासी हो और उस देश का पता भारत में प्रोविजन की तारीख, अगर दूसरे देश से आप वो विस्थापित होकर आए हो तो आप नो कर देना, ठीक है। यहाँ पर देखिए आगे बोला गया कि पिछले पाँच साल में एक से अधिक वर्ष तक जहाँ जहाँ आप रहे हो, देखिए बहुत सारे लोग हैं जो विदेशों में रहे थे उनके लिए एलिजिबल है, बाकी अदरवाइज आप यहाँ हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। पिछले पाँच सालों में एक से अधिक वर्ष तक अगर आप कहीं रहे हों उन स्थानों का विवरण, विदेशों में भी ठहरने के मामले में भी आप 21 साल तक जिन जिन जहाँ रहे हैं उनका दोस्तों आपको बताना है। अदरवाइज देखो मैक्सिमम जो कैंडिडेट है वो यहाँ पर एक जगह रहे हैं तो ये आपका ऑप्शन खाली रहेगा। आगे देखिए यहाँ पर देखिए आगे है कि आपका पिता का पूरा नाम बताना है, यह लिखना है, आपकी माता का पूरा नाम लिखना है। और यहाँ पर देखिए ये इधर लिखना है, देखो ध्यान रखना है, ये नाम तो है ही है, यहाँ पर ये चीज़ और ध्यान रखनी है, ठीक है। कई चीज़ें देखिए यहाँ पर आपका देखो नाम दिया गया है ये, और इस तरफ आपको दिया गया राष्ट्रीयता, जन्म व्यवसाय, डाक का वर्तमान पता और घर का स्थायी पता, ठीक है, ये यहाँ पर है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका पिता का नाम लिखना है, मदर्स नेम, पत्नी, वाइफ जो है उसका, इसके अलावा आपका भाई है, बहनें हैं, उनकी डिटेल आपको देनी है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बता रखा है पुत्र या पुत्री यदि विदेशों में रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, रहे हैं, इनके संबंध में देने वाली जानकारी। देखो, यदि विदेश में रहे हैं तो उनकी जानकारी देनी है, तो देख लेना अगर आपके ऊपर एप्लीकेबल होता है तो। राष्ट्रीयता, आप सभी इंडियन हैं तो आप इंडियन लिखेंगे, मैक्सिमम 99.9% इंडियन होंगे। यहाँ पर देखिए आपकी जन्म तारीख यहाँ पे लिख देना, वर्तमान आयु कितनी होगी, कितने साल के आप होगे, कितने महीने के, वो लिख देना। गूगल कैलकुलेटर होता है वहाँ पे देख लेना, एज कैलकुलेटर नाम से। जब आपने टेंथ पास करी थी उस समय आपकी एज क्या थी, यहाँ लिख देना, ठीक है। यहाँ पर देखिए जन्म स्थान किस जिले में, किस राज्य में, जहाँ भी आपका जन्म जिस जिले में जिस राज्य में है वहाँ लिख देना। आप किस जिले और किस राज्य के हैं, मतलब मेन रूप से आप कहाँ रहते हैं करंटली वो लिख सकते हैं, मतलब करंटली कहाँ रहते हैं। आपके पिता मूलतः किस राज्य और किस जिले के हैं, आपके पिता मतलब कहाँ रहते थे शुरुआत में, ठीक है, वो आपको बताना है। आपका धर्म, आप हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी हैं वो यहाँ पर लिख दीजिएगा। क्या आप एस सी एस टी के सदस्य हैं, अगर आप हैं तो वो लिख देना आप, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए आपकी वही शैक्षणिक अर्हताएं मतलब एजुकेशन क्वालिफिकेशन 15 साल की आयु के बाद। अब देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको थोड़ा सा डिटेल से बता दूं। देखो 15 साल के बाद का मतलब है कि 15 साल के आप जब हो जाते हो तो नॉर्मली आप टेंथ पास तो कर ही लेते हो, क्योंकि 5 साल का बच्चा स्कूल में चला जाता है, तो 5 साल का बच्चा जो है स्कूल में चला जाता है, 10वीं पास करेगा तो वो दोस्तों 15 साल का हो जाता है। यानी कि आपको टेंथ के बाद की डिटेल यहाँ पर देनी है। तो यहाँ पर देखो इधर नाम लिखना है स्कूल कॉलेज का, यहाँ प्रवेश लेने की तारीख, स्कूल छोड़ने की तारीख और परीक्षा उत्तीर्ण। तो देखो कैसे कैसे भरना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको परीक्षा उत्तीर्ण, तो यहाँ पर दोस्तों देखो यहाँ पर आपको जैसे सबसे पहले आप टेंथ भरेंगे, ये टेंथ भर दिया, फिर मान लीजिए ट्वेल्थ भर दिया, और यहाँ पे जो भी आपने B A B S C जो भी आपने है, जो भी यहाँ लिख देना, नीचे बढ़ाते हैं ना। देखो अब देखो टेंथ आपने किया है तो टेंथ देखो किस स्कूल से किया है उसका नाम यहाँ आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें, ठीक है। प्रवेश कब लिया, अब देखो ये प्रवेश जो है ना ये आपको कंफर्म पता नहीं होगा, लेकिन आपको साल जरूर पता होगी भाई आपने किस साल में प्रवेश लिया था। तो आप क्या करना दोस्तों, जुलाई में नॉर्मली एडमिशन होता है तो जुलाई लिख के और वो साल लिख देना भाई 2005 8 जो भी है आपका। स्कूल कब छोड़ा, स्कूल छोड़ने के लिए आपको मिल जाएगा मार्कशीट जो होती है ना, मार्कशीट के अंदर पीछे को आपकी जो पासिंग डेट है वो मिल जाएगी, तो आप नॉर्मली मंथ लिख सकते हैं, वो मंथ लिख के और ईयर लिख देना। इसी प्रकार से ट्वेल्थ में क्या करना, यहाँ जिस भी स्कूल से आपने ट्वेल्थ की है वो ट्वेल्थ में किस साल में, सीधी सी बात हो कि मैक्सिमम लोगों के लिए 2 साल ऐड कर देंगे इसमें और महीना जुलाई रखना है, और स्कूल छोड़ने की वही जून और महीना आप देख लेना। और देखो B A B S C I T I जो भी कर रखी है तो वहाँ कॉलेज वगैरह का नाम लिख देना, यहाँ पर वही सेम चीज़ें यहाँ पर लग जाएंगी, ठीक है, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। यहाँ पर देखिए, क्या आप केंद्रीय या राज्य सरकार या अन्य अथवा किसी अर्ध सरकारी या सरकारी वत निकाय अथवा स्वायत्त निकाय अथवा सार्वजनिक उपक्रम अथवा निजी फर्म अथवा संस्थान में काम करते हैं अथवा कभी काम किया, यदि हाँ तो अपने नियोजन का विस्तार बताइए। यानी कि अगर आप पहले से आपने कहीं जॉब की है, जैसे मान लीजिए बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने रेलवे में ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं तो या किसी और जगह जॉब करें, तो वहाँ आपको लिखना है कब से कब तक, ठीक है, किस पोस्ट पे थे, किस प्रकार का जॉब था, आ, और नियोजक जो था वो क्या था आपका, एम्प्लॉयर कौन था, और पिछली सेवा आपने क्यों छोड़ी, भाई आपका क्या कारण था जो आपने छोड़ी, आपका पर्सनल रीजन हो सकता है, फैमिली प्रॉब्लम हो सकती है, कोई भी कोई रीजन हो सकते हैं, वो आपको बताना है। यहाँ पर देखिए आगे बोला गया, यदि आपने पिछली नौकरी भारत सरकार या किसी राज्य सरकार या राज्य सरकार के अधीन की है तो आपने दोस्तों एक नियम होता है नाइनटीन सिक्सटी फाइव का रूल नंबर फाइव, एक महीने का नोटिस भारतीय रेलवे स्थापना के ये ये भाग में आपको नोटिस देकर अगर आपको कोई जॉब तो नहीं निकाली है, इस बारे में आपको बता रखा है कि भाई कई बार रेलवे में क्या होता है कि भाई जो आपके आचरण जो नियम होते हैं रेलवे में होते हैं आचरण नियम, तो उनमें क्या होता है कि अगर कोई कैंडिडेट है यहाँ पर मिसबिहेव करता है या ऐसा उनको लगता है रेलवे कि भाई ये जॉब करने के लायक नहीं है, तो उनको दोस्तों बाहर निकाल देते हैं शुरुआत में ही, जस्ट एक नोटिस देकर। तो क्या आपको कभी बाहर किया है, तो उसको आप बताना है बिल्कुल नहीं। और दोस्तों यहाँ पर आगे अभी कभी आपको अरेस्ट किया है, जो भी आपके ऊपर है तो आप देख लेना, मैक्सिमम सबके लिए अप्लाई नो होगा। बाकी आप जो भी है आप यहाँ पर झूठ मत बोलना दोस्तों। अटेस्टेशन फॉर्म में आपको अगर आपके खिलाफ कोई एफआईआर कुछ भी केस वगैरह है उसको आपको बताना ज़रूर है अगर है तो। अब एफआईआर वगैरह तो उसका क्रमांक वगैरह आपको दे दिया जाएगा। यहाँ पर देखिए अभी कभी ये सब कुछ है न्याय अपराध के लिए आपको विधिक न्यायालय ठहराया वगैरह, तो यहाँ पर वो चीज़ है यस नो में आपको आंसर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपके क्षेत्र के दो उत्तरदायी व्यक्ति, देखो दो उत्तरदायी व्यक्ति में क्या होंगे, आपके कोई भी दो पड़ोसी लोगों के नाम लिख सकते हो या दोस्त आसपास के नाम लिखने हैं, ध्यान रखना है क्षेत्र का। ये क्या होगा भाई, पुलिस वेरिफिकेशन जो है इन व्यक्तियों से पूछताछ कर सकती है इन व्यक्तियों से, इसलिए। और यहाँ पर देखिए जस्ट आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, साइन करना है, तारीख डेट लिखनी है, और यहाँ पर नीचे आप देखेंगे तो दोस्तों आपको ये लिखना है। अब यहाँ पर देखिए पहचान पत्र, मतलब दोस्तों आपको आइडेंटिफाई सर्टिफिकेट एक प्रकार से देना पड़ेगा। देखो ये कौन बना सकता है, पहली बात तो ये केंद्रीय या राज्य सरकार के राजपत्रित अधिकारी। देखो गैजेटेड ऑफिसर क्या होते हैं नॉर्मली ग्रुप सी के जो होते हैं ना, ग्रुप वो ग्रुप ए बी, उनको नॉर्मली बोलते हैं आपके गैजेटेड ऑफिसर। तो दोस्तों उनसे आप करवा सकते हैं। और नॉर्मली जिन लोगों के पास सील होती है ना, सील आप जानते हो, रजिस्टर्ड सील जो होती है वो जिनके पास होती है मोहर, तो वो आपके नॉर्मली गैजेटेड में आते हैं। या दोस्तों उस निर्वाचन क्षेत्र के अभ्यर्थी जिनके माता-पिता अभिभावक साधारण निवास करते हैं, संसद अथवा विधायक, वो चीज़ उपमंडलीय दंडाधिकारी से बनवा सकते हैं। दंडाधिकारी शक्तियों का प्रयोग करने के लिए प्राधिकार तहसीलदार से बना सकते हैं, यानी कि आइडेंटिटी एक प्रकार से आपकी। तो यहाँ पर देखिए उप मान्यता प्राप्त स्कूल से, खंड विकास अधिकारी, डाकपाल से, पंचायत निरीक्षक से, इनमें से कोई भी आपका जो है यहाँ पर दोस्तों बना सकता है आपका आइडेंटिटी। तो मतलब आइडेंटिटी बनवाना क्या है, ये देखिए यहाँ पर प्रमाणित करता है कि मैं इस व्यक्ति को जानता हूँ और ये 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 ऐसे ऐसे है, मतलब आप बनवा सकते हैं। इसमें जो भी व्यक्ति बता रखे हैं उनसे आप बनवा सकते हैं। देखो स्कूल से बनवा लीजिए, सबसे बेस्ट यही है। उप मान्यता प्राप्त स्कूल कॉलेज, जो भी आपके स्कूल कॉलेज है ना, सबसे बेस्ट है, जहाँ से अभ्यर्थी अंत में पढ़ा हो इस प्रिंसिपल, वहाँ से दोस्तों बनवा ले, सबसे बेस्ट होता है। वहाँ से कुछ नहीं करना, बस ये जो है ना, ये इसमें दोस्तों आपको भरवाना है और यहाँ आपका वो करके और ये सील लगवानी है उससे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आप खाली छोड़ना है, कार्यालय द्वारा भरा जाएगा, इसको कोई छेड़खानी आपको नहीं करनी है दोस्तों, ठीक है। नीचे की तरफ आते हैं, ये चरित्र प्रमाण पत्र होता है। चरित्र प्रमाण पत्र में दो अलग-अलग व्यक्तियों से बनाना होगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। डिटेल सेम भरनी है और दो कोई भी आपको स्कूल के गवर्नमेंट टीचर जो वगैरह है उनसे बनवा सकते हैं, यानी गैजेटेड ऑफिसर होते हैं उनसे बनवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देखो बोल रखा है कि दो गैजेटेड ऑफिसर है उनसे आपको बनवाना है। देखिए नीचे आपको दिया गया है एस सी एस टी का कास्ट सर्टिफिकेट इस फॉर्मेट में, देखो ऑनलाइन वाला भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ओबीसी का जो है वो इस फॉर्मेट में ये दिया गया है, ऐसा चाहिए आपको। और यहाँ पर देखिए इनकम सर्टिफिकेट, ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट दिया गया है, तो ये आपको चाहिए होगा। तो अभी देखिए दोस्तों ये डॉक्यूमेंट्स जो हैं आपको बताए गए हैं कि ये आपको लेके जाने हैं। अब यहाँ पर देखिए एक चीज़ है जो स्टाम्प पेपर पर आपको प्रिंट आउट करवानी है, जो बात हो रही थी ना वो मैं आपको दिखा दूँ, हालांकि इन्होंने यहाँ पर दी नहीं है। और मैरिज सर्टिफिकेट का भी इन्होंने फॉर्मेट देखो कई बार देते हैं कई बार नहीं देते हैं, हालांकि नॉर्मली आप एक एफिडेविट बनवा के दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार का जो आपको पहले हमारे टाइम में पचास रुपये का स्टाम्प पेपर पे इसको करवाया था, तो अब आपका सौ रुपये के स्टाम्प पेपर पे जो है आपको बीच में अटेस्टेशन फॉर्म में दिया गया है। ये वाला दोस्तों हमसे करवाया गया था, ये इस प्रकार का, ठीक है, तो आप देख लेना। और देखिए ये यहाँ पर ये भी दिया गया था और नीचे यहाँ पर ये जो चरित्र प्रमाण पत्र है ये तो मैंने आपको दिखा दिया है। और यहाँ पर देखिए विवाहित पत्नी वाला कुछ ऐसा दिया गया था। बाकी देखिए यही जो डॉक्यूमेंट्स हैं आप बनवाने हैं, मैंने आपको बता दिया गया है, क्योंकि देखो अलग-अलग जोन है, थोड़ा बहुत डॉक्यूमेंट्स में एक दो आगे पीछे करता है, बाकी सेम रहता है। तो डॉक्यूमेंट्स के बारे में ऑलरेडी आपको जो पहले वाला जो पेज मैंने आपको दिखाया था पीडीएफ, उसमें ऑलरेडी बता रखा है। लेकिन इसमें बैंक डिटेल वगैरह वो भी आपको लेके जानी है, आपकी बैंक की पासबुक वगैरह, पैन कार्ड, आधार कार्ड, ये तो आपको लेके जाना है। हालांकि उसमें बता नहीं रखा था, फिर भी दोस्तों आपको लेके जाना है, that is very very important, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया है। बाकी देखिए किसी प्रकार का कोई भी डाउट आपका रह गया है आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसके ऊपर रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। बाकी दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।